नमस्कार, आप देख रहे हैं The Boss News और मैं हूं सरफराज आलम। बिहार में लगातार आपराधिक घटनाएं घट रही है और इसका जीता जागता उदाहरण कल सहरसा में देखने को मिला, जहां सहरसा जिले के बनगांव थाना क्षेत्र के बरियाही बाजार में एक व्यवसायी को अपराधी आते हैं और गोली मारकर चले जाते हैं। खुले तौर पर पुलिस को चुनौती देते हैं और खुले बीच बाजार से जो है गोलीबारी की घटना को अंजाम देते हैं। और उस घटना के बाद लगातार लोग जो है पुलिस प्रशासन के प्रति आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं, नाराज़गी जाहिर कर रहे हैं और जो वेबसाइट पे जो घटना घटी है उसका विरोध कर रहे हैं और इस तरह की घटना ना होनी चाहिए। और पुलिस प्रशासन के कार्यशैली पर भी कई सवाल खड़े किए खड़े किए गए हैं। इस वक्त हम वैश्य समाज के कार्यालय में मौजूद है और यहाँ पर प्रेस वार्ता किया गया था। तमाम यहाँ पर व्यवसायी मौजूद है और इन सभी से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिरकार जो घटनाएं घट रही है, जो व्यवसायी पर जो घटनाएं घटी है बीते रात, उसको लेकर क्या कुछ कहते हैं और प्रशासन की किस तरह से कार्रवाई यहाँ पर हो रही है और क्या प्रशासन कार्रवाई कर रही है उस पर भी बातचीत करेंगे। जिलाध्यक्ष हैं वैश्य समाज के, क्या कुछ कहेंगे जिस तरह से घटनाएं कल घटी है बरियाही बाजार में, व्यवसायी को जिस तरह टारगेट किया गया है, उस पर गोलीबारी की गई है, क्या इसको देखते हैं और क्या कहेंगे इसको लेकर?
हम लोग बहुत अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं और इस तरह की घटना बार बार हो रही है, ये नहीं होनी चाहिए। प्रशासन मूक दर्शक बनी हुई है। प्रहलाद गुप्ता को कल साढ़े सात बजे शाम में इतने भीड़ भाड़ वाले शहर में बरियाही में गोली मार दी जाती है और प्रशासन अभी तक कुछ नहीं किया। इससे पहले बीरा में एक कार्तिक शाह को गोली मार दी जाती है और प्रशासन आज तक किसी को अरेस्ट तक नहीं की है। ये बहुत बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और हमारे जितना भी वैश्य समाज के लोग हैं ये शहर में रहते हैं और हम लोग जितना भी टैक्स देते हैं इसी से सरकार चलती है और फिर भी सरकार हम लोगों का मुखदर्शक बनी हुई है और हम लोगों के साथ घटना दुर्घटना आए दिन हो रही है। <clears throat> हम सरकार से मांग करते हैं कि जल्द से जल्द इस अपराधी को पकड़ के जेल के अंदर किया जाए, जिससे हम लोग अपने को सुरक्षित महसूस करें।
चलिए, मोहन प्रसाद शाह जी थे जो वैश्य समाज के जिला अध्यक्ष है। विकास गुप्ता जी इस वक्त मौजूद है, वो भी व्यापारी है, आप भी व्यापारी है। जिस तरह से व्यापारी पे घटनाएं घट रही है, जिस तरह से गोलीबारी की घटना घटी है, किस नज़र से देख रहे हैं और क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर?
व्यापारियों में असुरक्षा की भावना इतनी ज़्यादा है कि अभी आप कुछ दिन पहले आपको ज्ञात होगा कि डीबी रोड में एक व्यवसायी संजीत कुमार थे, उनको भी गोली मार दी गई थी, जिनकी कि इलाज के दौरान मौत हो गई। अभी एक बरियाही बाज़ार की घटना अभी तुरंत कल रात में हुई है, वहाँ पे भी व्यापारी को गोली मारा गया है। तो सबसे आसान टारगेट आज व्यापारी बना हुआ है और पुलिस व्यवस्था नाकाम है, इसलिए अपराधियों का इतना मनोबल बढ़ रहा है कि सरेआम रात में, दिन में, दिन दहाड़े जहां मन होता है व्यवसायी को गोली मार देते हैं, रंगदारी का मांग करते हैं। अगर रंगदारी नहीं देता है व्यवसायी तो उसको अपनी जान देनी पड़ती है। तो ऐसे व्यवस्था में लोग किस तरह से अपना व्यापार करेंगे, कहाँ जाएं, किसके पास अपनी बात रखें। पुलिस पुलिस व्यवस्था अभी पूरी तरह से पंगु है। उनको शराब खोजने के अलावा और कोई काम नहीं बचा है। उनका काम अपराधियों को ढूंढना नहीं, उनका काम है सिर्फ शराब ढूंढना।
तो क्या लगता है सुरक्षा की जिस तरह से बात आपने की है, व्यापारियों पर सुरक्षा की बात सीएम नीतीश कुमार भी कहे हैं कि उसको सुरक्षा मिल रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, इस परिस्थिति में आप फिर से सुरक्षा की बात कर रहे हैं?
अभी खूबसूरती आज की राजनीति की यही है कि प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री बोलते हैं कि सब कुछ मिल रहा है, लेकिन सरजमीन में क्या मिल रहा है वो आप भी अच्छी तरह से समझ रहे हैं और हम भी समझ रहे हैं।
तो आपको लगता है कि अपराधियों का मनोबल और दिनों दिन जो है वो बढ़ता जा रहा है?
निश्चित तौर पे अपराधियों का मनोबल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
पुलिस ऐसे में जो एसपी लिपि सिंह यहाँ पे सिंघम लेडी के नाम से जाना जाता है और सिंघम के नाम से जो शिवदीप लांडे है वो जाना जाता है, उसके बावजूद इस तरह की घटनाएँ जो घट रही है।
बेरोजगारी जिस स्तर से बढ़ रहा है उसमें ना कोई एसपी उसके लिए जिम्मेदार हैं, ना डीआईजी साहब जिम्मेदार हैं, और जितने भी बेरोजगार युवक हैं उनको भी रिबॉक का जूता और एप्पल का मोबाइल यूज करने का इच्छा होता है।
हम्म। करेंगे राजवीर रमजन शाह जी है, क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर पूरी प्रकरण को किस तरह से?
सबसे पहले तो कल की जो घटना, संध्या की घटना जो है, बहुत ही दुखदायी घटना है। बीते शाम प्रहलाद गुप्ता जो कपड़ा के व्यवसायी हैं, वो अपने दुकान पर बैठे हुए थे और अपराधी आए, सीधा टारगेट कर उनके मस्तक पर, सिर पर गोली मारने का काम किया, जो मरणासन स्थिति में आज पटना रेफर कर दिया गया। आज उसके आक्रोश में वहाँ के स्थानीय व्यवसायियों ने बाजार बंद कर विरोध प्रदर्शन करने का काम किया। हम लोग भी वहाँ पहुँचे तो व्यवसायियों का आक्रोश का सामना हमें भी झेलना पड़ा। इसमें हम छिपाने की बात नहीं करते, हम भी लेट से पहुँचे, हमें भी जानकारी बाद में हुई, हम भी लेट से पहुँचे। हमने इस घटना के बारे में ही कहना चाहेंगे, पुलिसिंग व्यवस्था अगर मजबूत रहती तो इस तरह की घटना की पुनरा घटना नहीं होती। हम आरक्षी अधीक्षक महोदय, आरक्षी उप महानिरीक्षक महोदय से आग्रह करते हैं कि इस तरह घटना पुनरावृत्ति न हो, इसके लिए आप पुलिसिंग व्यवस्था को मजबूत और चुस्त दुरुस्त करने का काम करें और अपराधी को अविलंब गिरफ्तार करने का काम करें।
चलिए, कहीं ना कहीं जो आक्रोश है इन लोगों का और बढ़ता भी जा रहा है, किस तरह से देखेंगे, क्या कुछ कहेंगे, क्या लगता है पुलिस की कार्रवाई कितनी हद तक सही होती है?
हम मांग करना चाहेंगे कि अपराधियों का जल्द से जल्द उसको सज़ा मिले और पूरे छानबीन के साथ उसको जल्द से जल्द न्यायालय से उसको सजाए, ऐसी कड़ा सज़ा जो है कि दोबारा वो दोहरा नहीं सके। और हम व्यापारियों को ये लगातार जो लूट खसोट और अपराधी के साथ घटना और गोलीबारी की धमकी, रंगदारी की धमकी जो लगातार हम लोगों को मिलता है, इसकी संख्या बढ़ते ही जा रही है और कब कम होगा पता नहीं चल रहा है। और हम चाहेंगे कि हमारे जो दबंग एसपी और डीआईजी आए हुए हैं, उसके माध्यम से ये आपके माध्यम से समाचार देना चाहते हैं, अपराधियों को जल्द से जल्द सज़ा दी जाए।
जल्द से जल्द अपराधियों की गिरफ्तारी हो, इसकी मांग जो है व्यवसायी कर रहे हैं। और जिस तरह से व्यापारियों पर टारगेट किया जा रहा है, उन पर गोलियाँ चलाई जा रही है, उस पर रोक लग सके। और लगातार ये लोग जो है पुलिस प्रशासन से मांग भी कर रहे हैं। कहीं ना कहीं ये लोग अब दहशत में आ चुके हैं, जिलेवासी तो दहशत में है ही, लेकिन अब व्यापारी भी दहशत में आ चुके हैं, क्योंकि उन पर उन पर जो है अब टारगेट किया जा रहा है, उन पर गोलियां बरसाई जा रही है। ऐसे में देखना लाजमी होगा कि पुलिस आखिरकार कब तक कार्रवाई करती है और कब अपराधियों को सलाखों के पीछे भेजने का काम करती है और कब इस घटना पर न कि इस घटना को रोक लगती है और कब इस तरह की घटना पर रोक लगाया जाएगा। ऐसे में कई सवाल है और कई सवाल इन्होंने प्रशासन से भी की है, कई मांग इन्होंने प्रशासन से भी की है कि व्यापारियों की सुरक्षा की जाए, व्यापारियों की सुरक्षा मुहैया कराया जाए ताकि व्यापारियों पर जो घटनाएं घट रही है उस पर रोक लग सके।